नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
आज तुम साइन करोगे या नहीं?
शशि कपूर साहब बॉलीवुड के उन चुनिंदा एक्टर्स में से एक हैं जिनकी फिल्मों के गाने और डायलॉग्स आज भी लोगों की जुबान पर चढ़कर बोलते हैं। महज 10 साल की उम्र में बतौर बाल कलाकार अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले शशि कपूर साहब ने बॉलीवुड में 40 साल का सफ़र पूरा किया। कपूर खानदान के मशहूर बेटे और दिग्गज कलाकार शशि कपूर साहब की आज तिरासीवीं बर्थडे एनिवर्सरी है।
पांचवा मौसम प्यार का।
1948 में रिलीज हुई फिल्म आग से शशि कपूर साहब ने अपना बॉलीवुड डेब्यू किया था और फिल्म को उनके भाई राज कपूर ने बनाया था। उस वक्त फिल्म ने खूब वाहवाही बटोरी थी। और दोस्तों, शशि कपूर साहब का जन्म 18 मार्च 1938 को कोलकाता में हुआ था। शशि कपूर साहब पृथ्वीराज कपूर साहब के तीन बेटों में से सबसे छोटे थे। अपने ज़माने के स्मार्ट और आकर्षण एक्टर्स की लिस्ट में शामिल शशि कपूर साहब के बचपन का नाम बलबीर राज कपूर था। अपने फिल्मी करियर में लगभग कई तरह के किरदारों को जीने वाले इस एक्टर ने करीब सबसे ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। शशि कपूर साहब अपनी प्रोफेशनल लाइफ से ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा में रहे हैं। शशि कपूर साहब का दिल एक्ट्रेस जेनिफर केंडल पर आया और उन्होंने जेनिफर से शादी की। इस शादी के खिलाफ जेनिफर का परिवार था, लेकिन दोनों ने तमाम परेशानियों के बीच शादी रचाई। जेनिफर केंडल के पिता बिल्कुल नहीं चाहते थे कि दोनों की शादी हो। इसी वजह से जेनिफर ने अपना घर छोड़ दिया था और कुछ समय के बाद शशि कपूर साहब ने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया था। शशि कपूर साहब की ज़िंदगी में एक समय ऐसा भी आया था जब उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी।
कानून अंधा जरूर है, लेकिन उसकी पहुंच, उसकी ताकत बेपनाह है।
और शशि कपूर साहब के बेटे कुणाल कपूर साहब ने पिता के बारे में बताते हुए कहा है कि उन्हें 60 के दशक में काम मिलना बंद हो गया था। ऐसे में शशि कपूर साहब ने न सिर्फ अपनी पसंदीदा स्पोर्ट्स कार बेच दी थी, बल्कि पत्नी जेनिफर को भी पैसे के लिए अपना सामान बेचना पड़ा था। फिर एक्ट्रेस नंदा ने उनके साथ फिल्म जब जब फूल खिले की, जो सुपरहिट रही। और उन्यासी साल की उम्र में दोस्तों लंबी बीमारी के बाद इस महान कलाकार ने 2017 में आखिरी सांस ली। भले ही आज शशि कपूर साहब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड को जो योगदान दिए हैं उन्हें हम चाहकर भी नहीं भूल पाएंगे। और आज है शशि कपूर साहब का जन्मदिन, तो हम लोगों की तरफ से शशि कपूर साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। और आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और ऐसे ही जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।